Hello friends, welcome to Study Capsule. Study Capsule में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों। आज का हमारा टॉपिक है Idioms and Phrases Part -3। इसके पहले हमने ऑलरेडी दो पार्ट अपलोड कर दिए हैं, वो भी ज़रूर देखिएगा। जो लास्ट ईयर क्वेश्चन पेपर्स में पूछे गए सवाल है, इनमें से ही Idioms and Phrases हमने इसमें कवर की है। तो पहले दो पार्ट और ये पार्ट इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के लिए। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो सब्सक्राइब कीजिए। इसी के साथ ही वीडियो पसंद आए तो ज़रूर शेयर कीजिएगा एंड लाइक भी कीजिएगा। आपको कोई भी क्वेरीज हो, डाउट हो तो आप हमें मेल कर सकते हैं studycapsule15@gmail.com पे, या फिर आप हमें कमेंट करके भी बोल सकते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो चलो स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट है अल्मा मैटर। अल्मा मैटर का ही मतलब है द स्कूल, कॉलेज और university that one get education. Hindi में हम बोल सकते हैं जहाँ शिक्षा पाई गई वह संस्था। एग्जाम्पल देख लेते हैं। He donated 20 million dollar to his alma mater Columbia University. ठीक है फ्रेंड्स, तो ये थोड़े अनकॉमन है फ्रेंड्स, लेकिन आपको ये ध्यान में रखने हैं। देखो फ्रेंड्स, एग्जाम के लिए नहीं, अगर आप किसी भी नॉवेल को पढ़ रहे हो या फिर न्यूज़पेपर पढ़ रहे हो तो उसमें भी ये सारे Idioms and Phrases के यूज, यूज़ किया जाता है उसमें भी। तो जब आप एग्जाम में या फिर किसी नोवेल पढ़ते हुए या फिर न्यूज़पेपर पढ़ रहे हो तो आपको आसानी होगी अगर इसके मतलब मीनिंग आपको पता हो। ठीक है फ्रेंड्स, तो एग्जाम के लिए नहीं फ्रेंड्स, आपको ये यूज़ करने हैं डे टू डे लाइफ में, या फिर आपको पढ़ते हुए भी ये ध्यान में रखने हैं तो ही आपको ये सारे ध्यान में रहेंगे। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं break a leg. Break a leg का ही मीनिंग है गुड लक, बेस्ट विशेस। हिंदी में हम बोल सकते हैं भाग्य तुम्हारे साथ हो। ठीक है, इसका ही मीनिंग है भाग्य तुम्हारे साथ हो। एग्जाम्पल देख लेते हैं। Tonight's the first night of the play, it is well break a leg. आगे बढ़ते हैं, कॉल आउट। कॉल आउट का भी मीनिंग है to shout, to speak loudly, to get someone attention. Hindi में बोल सकते हैं सही सहायता के लिए बुलाना या फिर पुकारना। एग्जाम्पल देख लेते हैं। Purva called out to Rupesh that there was a telephone call for him. आगे बढ़ते हैं, ड्राइव अप द वॉल। ये इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स, बहुत बार पूछा गया है एग्जाम में, तो अच्छे से देखिएगा। मीनिंग है to make you very unhappy and full of anxiety और एंगर। हम हिंदी में बोल सकते हैं परेशान कर देना। ठीक है, एग्जाम्पल देख लेते हैं। Working in front of computer screen all day drives me up the wall. आगे बढ़ते हैं, don't put all your eggs in one basket. ये भी बहुत बार यूज होता है फ्रेंड्स, आपको पता ही होगा। अगर नहीं पता है तो मीनिंग देख लेते हैं। Don't put all your resources into one thing. Hindi में हम बोल सकते हैं एक ही चीज के, एक ही चीज पे भरोसा मत रखो। एग्जाम्पल देख लेते हैं। While buying stocks of companies don't put all your eggs in one basket. आगे बढ़ते हैं, feather in one's cap.
ये भी इंपॉर्टेंट है, feather in one's cap. Meaning है it means to have an achievement in one's name. Example देख लेते हैं, one does not get chances to add a feather in their cap too often, so the opportunity to do so should be utilise well. आगे बढ़ते हैं, ग्रीन हॉर्न। थोड़े अनकॉमन है फ्रेंड्स है, लेकिन एग्जाम में पूछे गए हैं तो एक बार देखो, उसका यूज करो सेंटेंस में तो आपको ये ध्यान में रहेंगे। ग्रीन हॉर्न का ही मतलब है इमेच्योर और इनएक्सपीरियंस पर्सन, अनुभवहीन व्यक्ति। एग्जाम्पल देख लेते हैं, in our company there is no place for greenhorn employees. आगे बढ़ते हैं, have an axe to grind. Have an axe to grind, इसका ही मीनिंग है to have a dispute with someone. और एक मीनिंग है फ्रेंड्स इसका, to have a selfish reason for doing. दो मीनिंग है, फर्स्ट है to have a dispute with someone and second है to have a selfish reason for doing. Example देख लेते हैं, as a novelist he has no political axe to grind. Next देखते हैं, इन डीप वाटर। ये भी कॉमन है फ्रेंड्स, बहुत बार यूज होता है। आप जब नॉवेल पढ़ रहे हो, न्यूज़पेपर में भी ये बहुत बार आता है। इसका ही मीनिंग है in difficulty, in problem. Example है walking alone on unknown road may drive us in deep water. ठीक है फ्रेंड्स, तो आपको ये ध्यान में रखना है। आगे है jack of all trades. Jack of all trades, इसका ही मीनिंग है somebody who has many skills और who is versatile in ever field. Example देख लेते हैं, Rupesh is the jack of all trades as he can teach, sing and do many different jobs at a time. आगे बढ़ते हैं, keep body and soul together. ये भी इंपॉर्टेंट है, ये यूज होता है बहुत बार। इसका मीनिंग है to earn a sufficient amount of money in order to keep yourself alive. To earn a sufficient amount of money in order to keep yourself alive. हम हिंदी में बोल सकते हैं गुजारा करना। एग्जाम्पल देख लेते हैं, he earns barely enough to keep body and soul together. आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे लैंड है फ्रेंड्स, यहाँ पे है lend, L E N D. Lend me your ear, इसका ही मीनिंग है to politely ask for someone's full attention. To politely ask for someone's full attention. Hindi में हम बोल सकते हैं सहानुभूति के साथ किसी को सुनना या फिर किसी को सुनने के लिए बोलना। एग्जाम्पल देख लेते हैं, lend an ear to me and I will tell you a story. आगे बढ़ते हैं, make a clean breast of. Make a clean breast of, इसका ही मीनिंग है टू कन्फेस। हिंदी में हम बोल सकते हैं कबूली देना या फिर किसी गुनाह की कबूल, किसी गुनाह को कबूल करना। एग्जाम्पल देख लेते हैं, Raghav made a clean breast of his crime. आगे बढ़ते हैं, mark my words.
Mark my words का ही मीनिंग है give your attention to what I am saying because it is true and important. ठीक है, give your attention to what I am saying because it is true and important. Example देख लेते हैं, that girl's going to cause trouble, you mark my words. ये भी इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स, तो अच्छे से देखिएगा। ठीक है, आप बोलते समय ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ कीजिएगा तो ही आपको ये ध्यान में रहेंगे। आगे बढ़ते हैं, मेक अ फस। मेक अ फस ये भी इंपॉर्टेंट है, इसका मीनिंग है to worry about. To worry about, इसका ही हिंदी में हम बोल सकते हैं घबराना या फिर बेचैन होना। एग्जाम्पल देख लेते हैं, my grandmother always makes makes a fuss over me when I visit her. आगे बढ़ते हैं, नट्स एंड बोल्ट्स। कॉमन है फ्रेंड्स, बहुत बार यूज करते होंगे आप, अगर नहीं है तो इसका मीनिंग देख लो। इसेंशियल एंड इम्पॉर्टेंट, हिंदी में हम बोल सकते हैं आवश्यक एंड महत्वपूर्ण। एग्जाम्पल देख लेते हैं, you have to know the nuts and bolts of financial education. आगे बढ़ते हैं, not my cup of tea, इसका ही मतलब है डिसलाइक, नॉट इंटरेस्टेड, नापसंद करना। एग्जाम्पल देख लेते हैं, baseball is not her cup of tea. आगे बढ़ते हैं, on the table. On the table का ही मीनिंग है समथिंग बीइंग डिस्कस और कंसिडर्ड। एग्जाम्पल देख लेते हैं, the plan of opening a new branch of our organisation is on the table. Off hand, ये भी इंपॉर्टेंट है, बहुत बार पूछा गया है। ऑफ हैंड का ही मतलब है विदाउट एनी प्रिपरेशन, बिना सोचे समझे, या फिर हम बोल सकते हैं तुरंत। I think Mayur's presentation was with off hand. आगे बढ़ते हैं, वंस इन ब्लू मून, ये भी कॉमन है friends. Once in blue moon का ही मतलब है वेरी रेयरली, वेरी रेयरली। इसका ही एग्जाम्पल देख लेते हैं, he visit his he visits his home once in blue moon. आगे बढ़ते हैं, out and out. Out and out मतलब कंप्लीटली, हिंदी में हम बोल सकते हैं संपूर्ण या फिर सर्वतोमुख। एग्जाम्पल देख लेते हैं, as I sorry as I said earlier, I think it's premature to call him an out and out hero. Next देखते हैं, pay your dues. Pay your dues ये भी कॉमन है फ्रेंड्स। पे योर ड्यूज का भी मतलब है earn a position after a hard work, earn a position after a hard work. Example देख लेते हैं, everybody knows that I paid my dues to get this post. आगे बढ़ते हैं, पास मास्टर। पास मास्टर का मतलब है एक्सपर्ट इन समथिंग। एग्जाम्पल देख लेते हैं, Purva is the past master in quantitative aptitude. आगे बढ़ते हैं, देखो फ्रेंड्स यहाँ पे थोड़ा मिसिंग पार्ट है, टेक अप है, तो आपको ये अच्छे से देखना है। Take up the cudgels, take up the cudgels, इस, इसका मीनिंग है टू सपोर्ट और डिफेंड। एग्जाम्पल देख लेते हैं, one of my lawyer friends took up the cudgels on my behalf to defend me.
आगे बढ़ते हैं, over and above. Over and above का मीनिंग है in addition to something. In addition to something, अतिरिक्त या फिर से बढ़कर। एग्जाम्पल देख लेते हैं, Madhu spend 500 rupees on movie which is over and above of her budget. Thank you friends, thank you for watching this video. कैसा लगा आपको ये वीडियो? अगर पसंद आए तो ज़रूर शेयर कीजिएगा एंड लाइक भी कीजिएगा। देखो फ्रेंड्स, अभी तक आपने अगर सब्सक्राइब ना किया हो तो यहाँ पे आपको एक आइकॉन दिखेगा, उस पर क्लिक कीजिएगा तो आप हमारे सब्सक्राइबर बन जाएंगे। Thank you friends, आपको किसी भी तरह की कोई भी डाउट्स हो तो आप हमें मेल कर सकते हैं या फिर आप हमें कमेंट करके भी बोल सकते हैं। Thank you and all the best friends.